Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज मैं एक प्रिटी सी necklace बनाऊंगी टेसल्स वाली। उसके लिए मैं ये सारी मटेरियल यूज़ कर रही हूँ। एट एम एम साइज़ की crystal bead, eight M six M M size की ये हार्ट शेप की बीड और बॉल पिन। तो इससे हम हैंगिंग्स बनाएंगे इनकी, लॉरियस भी बोल सकते हो। और साथ ही ये टॉगल्स क्लिप है और ये पेंडेंट हैंगिंग के लिए क्लिप, Golden Aluminium chain जो कि बहुत ही लाइट वेट होती है, जंप रिंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये जो बीड्स हैं इनकी लॉरियस बना लेंगे, हैंगिंग बना लेंगे। तो यहाँ मैं अच्छी क्वालिटी के यहाँ बॉल पिन का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास अगर ना हो तो आप लॉरियल वायर का भी यूज़ कर सकते हो, बट उसमें फिर हैंगिंग यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि वो जो वायर होती है वो थिन होती है। ये थोड़ी अच्छी है, अच्छी क्वालिटी की है। तो इसकी बस मैं आ, लूप बनाऊंगी तो उसी से हैंग हो जाएगी। अगर लॉरियल वायर यूज़ करते हैं जिसमें डबल साइड पिन होती है, बीच से कट करने की ज़रूरत पड़ती है, तो उसमें हमको जंप रिंग यूज़ करना पड़ेगा। तो बस यही फ़र्क है। और चलिए इसको अब मैं हैंगिंग बना लेती हूँ। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे Crystal बीड में ये पिन डाल दी है और उसके बाद मैंने सीड बीड डाली है और वायर को फोल्ड करके, पिन को फोल्ड करके, एक्स्ट्रा पिन को कट करके नोज़ प्लायर की हेल्प से लूप बना लेना है। तो इसी तरीके से बाकी के भी बीड्स को हैंगिंग बना लेंगे और जो हार्ट शेप की जो यूज़ की है उसको भी हैंगिंग बना लेना है। और मैं यहाँ पे टोटल जो है ये Crystal बीड जो है मैंने यहाँ पर 14 यूज़ किया है necklace के लिए। और पर्ल जो है बिग साइज़ की जो हार्ट है वो 13 पीसेस मैंने यहाँ पर रेडी की हुई है और स्मॉल वाली 12 पीसेस। और इयरिंग्स के लिए अलग से बीड्स हम लेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ necklace के लिए मैं बता रही हूँ। तो इसे रेडी कर लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे अगर राउंड शेप की पर्ल है तो उसका यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ हार्ट शेप की है तो मुझे बहुत ही अच्छी लग रही थी कि इस इसको इस डिज़ाइन में बनाऊँ, तो मैंने इसलिए बनाया है। तो यहाँ पर मेरे पास मेज़रिंग के लिए ये वाली बोर्ड है तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। आपके पास ना हो तो कोई बात नहीं, आप स्केल से मेज़र कर लेना। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर ट्वेंटी वन जो नंबर नंबर दी हुई है तो वहीं से मैं यहाँ पर ये चेन को कट कर लेती हूँ। तो जो भी बिगनर है उनके लिए ये वाली बोर्ड रहेगी तो ज़्यादा इजी होगी मेज़रमेंट करने के लिए। तो इस तरीके से हमें चेन को अलग कर लेना है और इसको कट नहीं करेंगे, इस तरीके से इसको ओपन कर सकते हैं। Aluminium chain है तो ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है, तो चेन ख़राब नहीं होती है। उसको अच्छे से हमें इस तरीके से ओपन करके जितना यूज़ करना है उतना ले सकते हैं। और अगर कट करते हैं ना तो वो चेन की जो कड़ी होती है वो बेकार हो जाती है। तो इस तरीके से इसको ओपन करके निकाल लेंगे। तो अब स्केल से भी इसको मेज़र कर लेते हैं। तो स्केल से मैं यहाँ पर देखिए ये चेन को मेज़र कर लेती हूँ। तो इंचेस में ये मैं ले रही हूँ यहाँ पर ट्वेल्व इंचेस हो गए और उसके बाद एक्स्ट्रा जो है उसको अलग से, तो ये टोटल सेवनटीन इंचेस पे हो जा रही है चेन। ट्वेल्व और फाइव यहाँ पे आप ऐड करके ले सकते हो सेवनटीन इंचेस पे। अब मैं ये जो एक्स्ट्रा चेन है इसकी हैंगिंग बनाऊंगी तो इसको मैं यहाँ पर एट काउंट करके मैं यहाँ ये चेन को खोल लेती हूँ। इसकी जो लूप बनी है उसको एट तक काउंट करूँगी और उसकी ओपन कर लूँगी और एक्स्ट्रा चेन को हमें हटा लेना है और ये चेन को क्लोज़ करना है। तो इससे जो है हमारी चेन जो है ना वो बेकार नहीं होगी, उसको लूप हमें हटाकर किसी और चीज़ पे यूज़ कर सकते हैं। तो अब जो ये मैंने हैंगिंग बनाई हुई है इनको लगा लेते हैं। तो सबसे पहले नीचे में जो टेसल्स बनाने वाली हूँ उसके लिए ये चेन में ये हैंगिंग्स को लगाना है। तो बहुत ही इजी है, बस इसको ओपन करते जाना है और लूप को और उसको हैंग करते जाएंगे चेन में। तो मैं यहाँ पतली वाली ये नोज़ प्लायर का हेल्प के हेल्प से यहाँ इसको लगाऊंगी। तो इसको हल्के से हमें इस तरीके से ओपन करना है और सबसे लास्ट में मैं यहाँ पर स्टार्ट कर रही हूँ नीचे की ओर से। तो यहाँ इस तरीके से मैं यहाँ बिग साइज़ की जो हार्ट शेप की बीड है इसको लगा लूँगी और इसके ऊपर वाले लूप में सिक्स एम एम साइज़ की जो हार्ट शेप की बीड है उसको लगा लेंगे। तो बारी बारी से एक एक लूप में हमें यहाँ बीड्स लगाते जाने हैं और ध्यान देना है कि एक ही साइड हमें इस तरीके से नहीं करना है, नीचे की लूप छोड़ते हुए जो ऊपर की लूप आएगी उसके दोनों साइड हमें बीड्स लगाने हैं। फिर उसके ऊपर वाले लूप में मैंने यहाँ पे Crystal बीड लगाई है और Crystal बीड के साथ ही छोटी वाली हार्ट वाली बीड भी लगा लेना है। जहाँ जहाँ पे Crystal बीड लगाऊंगी वहाँ पे छोटी वाली हार्ट शेप की बीड भी साथ में लगाऊंगी और जहाँ बड़ी वाली हार्ट शेप की बीड लगाऊंगी वहाँ पे सिंगल ही वो रहेगी। तो इस तरीके से इस लाइन को पूरा करेंगे और सबसे ऊपर जब आएंगे तो वहाँ पर बड़ी वाली हार्ट शेप की बीड और Crystal बीड दोनों का यूज़ करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से, तो ये काफ़ी भरा भरा सा लगेगा, बहुत ही अच्छा लग रहा है ये बनने के बाद। सबसे टॉप में मैंने यहाँ पर बड़ी वाली हार्ट शेप की बीड है और Crystal बीड दोनों को लगा लिया है। कलर कॉम्बिनेशन आप जैसा देना चाहो दे सकते हो। तो इस तरीके से मैंने इसको पूरा कर लिया है। अब ये सबसे टॉप में हमें यहाँ पेंडेंट हैंगिंग के लिए जो ये क्लिप आती है उसका यूज़ कर रही हूँ मैं। तो इसको ओपन करना है इस तरीके से।
और ये जो लूप है सबसे ऊपर की, उसमें हमें पार कर लेना है, डाल देना है और साथ ही टोगल्स क्लिप जो है उसके साथ अटैच करना है तो उसको भी मैं इस तरीके से डाल दूँगी और ये क्लिप को क्लोज़ कर लेंगे या प्रेस कर देंगे अच्छे से। तो थोड़ा इसको अच्छे से हमें प्रेस करना है। ये हमने इसको हैंग कर दी है मैंने और जिस तरीके से हमने यहाँ पर बीड्स लगाई थी वैसे ही चेन में भी लगा लेना है। चेन के दोनों साइड हमें इस तरीके से लगा लेना है। तो मैंने यहाँ पे इस सीक्वेंस में बीड्स को लगा ली है और जंप रिंग से अब अटैच कर लेंगे चेन को। तो टोगल्स क्लिप के राउंड वाले शेप की तरफ हमें यहाँ एक ही जंप रिंग का यूज़ करना है और दूसरे साइड जो हम यूज़ करेंगे तो इसको लगा लेंगे इस तरीके से और अच्छे से हमें यहाँ पर जंप रिंग को क्लोज़ करना है और प्रेस कर देंगे अच्छे से। और इसकी जो दूसरे साइड हम जो लगाएंगे इसकी टोगल्स क्लिप की जो ये वाली पार्ट है उसमें दो जंप रिंग यूज़ करेंगे ताकि ये इजीली हम राउंड वाली शेप से अंदर बाहर कर सकें इसको। तो यहाँ पर दो जंप रिंग यूज़ कर रही हूँ मैं और इसके साथ ही चेन को अटैच कर देंगे जंप रिंग के साथ। तो ये वाली क्लिप में अगर यहाँ इस वाले भाग में अगर एक जंप रिंग यूज़ करेंगे तो ये अच्छे से यहाँ लॉक नहीं होती है, तो इसलिए मैं यहाँ पर दो जंप रिंग का यूज़ कर रही हूँ। तो इसको भी अच्छे से जंप रिंग को क्लोज़ करेंगे और देखिए इजीली इस तरीके से पार करके ये हैंग हो जाएगी और ये हमारी necklace रेडी हो गई है। बहुत ही प्रिटी लग रही है। तो चलिए बनाते हैं अब इसकी इयरिंग्स। तो इयरिंग्स के लिए मैंने यहाँ पर टोटल सिक्स crystal बीड का यूज़ किया है। तीन तीन के पेयर में इसको बना लेना है और दो बिग साइज़ की पर्ल वाली बीड का भी यूज़ किया है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे आई पिन का यूज़ किया है। आई पिन को इस तरीके से ओपन करेंगे और नीचे के साइड ये बड़ी वाली साइज़ की बीड लगा लेंगे और यहाँ मैं ये Crystal बीड डाल दूँगी और बीच बीच में इसके सीड बीड को भी डाल देते हैं। तो मैंने ये तीनों बीड को इसमें डाल दी है और ऊपर के साइड पिन को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है, एक्स्ट्रा पिन को कट करके लूप बना लेना है और ईयर टॉप्स के साथ इसको हैंग कर लेंगे। तो ये पिन को थोड़ा सा ओपन करेंगे और ये ईयर टॉप्स में जो होल बनी है उसे पार करते हुए ये लूप को क्लोज़ कर लेना है। तो इसी तरीके से ये हमारी टैसल्स वाली चेन necklace रेडी हो गई है। बहुत ही प्रिटी लग रही है और ये है इसकी फाइनल लुक। तो डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो आप भी ज़रूर बनाइएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल में न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लेना। तो अब मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट ट्यूटोरियल वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye, thanks for watching.